नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस कार्यक्रम में। और आज हम बात करने जा रहे हैं स्टालिन पुत्र की और उनके साथियों की, क्योंकि उन्होंने अपना निश्चय सबके ऊपर व्यक्त कर दिया है कि वो अब Sanatana Dharma का समूल नाश करना चाहते हैं। तो Sanatana Dharma का समूल नाश कैसे होगा, क्यों होगा, उसका उन्होंने कारण भी बताया कि क्यों करना चाहते हैं। तो आइए हम बात करेंगे नित्यानंद मिश्र जी से इस बारे में कि ये लोग क्यों करना चाहते हैं Sanatana Dharma का समूल नाश। आपका स्वागत है नित्यानंद जी।
आपको और Jaipur Dialogues के सभी दर्शकों श्रोताओं को नमस्कार।
और सबको हम ये भी बता दें आरंभ में ही कि हमारा जो 2023 Jaipur Dialogues Annual Summit है वो 4 और 5 नवंबर को होगा जयपुर में ही, और नित्यानंद जी भी उसमें होंगे। तो आप लोगों से सबसे अनुरोध है कि जो भी रजिस्ट्रेशंस कराना चाहते हैं वे नीचे जाकर डिस्क्रिप्शन में अपना लिंक क्लिक करके रजिस्ट्रेशन पर जा सकते हैं। जी नित्यानंद जी, तो वैसे तो ये जो इसको हम द्रविड़वादी दर्शन बोलते हैं, ये तो बहुत पुराना है और 19वीं शताब्दी से आरंभ हुआ था। और ये जो द्रमुक जो है, द्रविड़ मुनेत्र कषगम इसका वाहक है। लेकिन डीएमके के लिए भी और डीएमके के किसी व्यक्ति के लिए भी यह कहना कि वो Sanatana Dharma का समूल नाश करेगा, यह बड़ी विचित्र बात है। और जैसा कि कहा अन्नामलाई ने कि ये हर वर्ष ये कार्यक्रम करते हैं, तो पिछले वर्ष इन्होंने कहा था सनातन विरोध, इस वर्ष इस वर्ष हो गया सनातन समूल नाश, यानी सनातन इरेडिकेशन। तो आपकी क्या टिप्पणी है?
मुझे लगता है तो अगले अगले वर्ष तो इनको कुछ आयोजित करने की आवश्यकता होगी नहीं, क्योंकि सनातन का तो नाश हो ही जाएगा अगले वर्ष तक, है ना? तो ये दिवा स्वप्न जो देख रहे हैं ये तो चुटकियां बजाते हो ही जाएगा। तो अच्छा इन्होंने बोल दिया, इनके बोलने से ही नाश हो गया। पहले हमारे ऋषि लोग थे, बोलते थे कि चा जा तू ये हो जा, तू ये हो जा, तो हो ही जाता था। उनका अर्थ उनकी वाणी का अनुसरण करता था। तो ये लगता है आधुनिक ऋषि हैं जिनके बोलने से बहुत कुछ हो जाता है। तो चलिए <laughs> अब ऐसा दिवा स्वप्न ये लोग देख रहे हैं तो देख
हाँ हाँ, वैसे पुराणों में तो दिति पुत्रों की और अदिति पुत्रों की कथा आई है। दिति पुत्र दैत्य होते थे और अदिति पुत्र जो थे वे देवता होते थे।
जी। आदित्य।
अब दिति के कई अर्थ हैं।
जी।
एक अर्थ है जिसको कहते हैं फाइनाइट यानी सीमित, और अदिति उसका उल्टा यानी इनफाइनाइट, तो असीमित।
जी। जी।
तो अब और दिति का अर्थ आपने भी बताया था कि काटना भी होता है।
जी, दिति दिति
तो ये
जी हाँ, दिति का प्रमुख अर्थ है काटना, जैसे किसी को रुचि हो तो आप्टे का कोश देख सकता है।
जी हाँ।
तो इसमें दिति का प्रमुख अर्थ यही दिया है, काटना, तोड़ना। तो दैत्य लोग थे, काटने-तोड़ने का काम करते थे इसलिए द दैत्य थे।
और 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 फाइनाइट टाइम में विश्वास रखने वाले भी दैत्य होते हैं।
जी, जी।
तो अब आप इससे संपर्क लगा सकते हैं कि लिमिटेड टाइम या क्या बोलते हैं वन लाइफ वाले जो हैं वो दिति पुत्र हैं संभवतः, और जो इनफाइनाइट टाइम और जोड़ने वाले जो हैं वो देवता पुत्र हैं।
जी। जी और जी।
ये अलग बात है कि राहुल गांधी कहते हैं कि भारत जोड़ो यात्रा, और बाकी काम जो है वो सारे के सारे यहाँ तोड़ने के हो रहे हैं।
जी।
लेकिन जो आक्षेप है जिसके लिए आप निश्चित रूप से उसके ऊपर प्रकाश डाल सकते हैं, आक्षेप है कि Sanatana Dharma जो है वो गैर बराबरी का व्यवहार करता है,
यह आक्षेप
इसलिए उसको समाप्त किया जाना अत्यंत आवश्यक है।
जी। आक्षेप बहुतों ने लगाया है, इनके पहले भी लोगों ने लगाया है, इनके आगे भी लोग लगाते रहेंगे। पर मात्र आक्षेप लगाने से तो कुछ सिद्ध होता नहीं है। यदि कहें कि धर्म पहले ये बताएँ Sanatana Dharma क्या है? ये पहले इसकी व्याख्या तो दे दें, इसको डिफाइन तो कर दें, Sanatana Dharma ये किसे कहते हैं? यदि वे एक कुप्रथा तक Sanatana Dharma शब्द को सीमित कर रहे हैं, तो ये तो बहुत बड़ा अज्ञान है। ये तो इससे बड़ा अज्ञान हो नहीं सकता।
ये हमारे जो स्टालिन पुत्र जो हैं, यानी कि वैसे भी तो स्टालिन जो है उसकी ख्याति है कि वो इतिहास के जो सबसे बड़े नरसंहार के लिए उत्तरदायी है, या biggest one of the biggest mass murderers, जिसके हाथों लगभग चार से छह करोड़, चार से छह करोड़, फोर्टी टू सिक्सटी मिलियन का अनुमान किया जाता है, जिसमें मिनिमम फोर्टी और अपर साइड पे सिक्सटी मिलियन।
ग्रेट पर्ज के लिए। जी। जी, जी। 10 लाख से अधिक मुझे लगता है। अच्छा। हुँ।
तो इतने लोगों के नरसंहार के लिए जो उत्तरदायी है वो कितनी बड़ी प्रेरणा है स्टालिन और उनके पुत्र उदयनिधि स्टालिन की, ये भी एक विचारणीय विषय है।
जी।
और उसके ऊपर आधारित होकर फिर ये पूरा का पूरा जो ये द्रविड़वादी दर्शन है, आप जानते हैं वो कहाँ से आरंभ होता है, वो लेमुरिया और गोंडवाना लैंड और वो सब कहाँ से घूमते घूमते आर्य और द्रविड़, आर्य आक्रमण सिद्धांत, इन सबसे टहलते फिरते ये द्रविड़वादी विचारधारा, पेरियार, ये सब जो है ये इसका मूल है।
जी।
और आज ये कह रहे हैं कि ये Sanatana Dharma का अर्थ इन्होंने बताया है कि जो स्थिर हो, जो जो स्थिर हो उसको सनातन कहते हैं।
असमानता। हम्म।
स्थिर मतलब रिजिड, और जो बिल्कुल ना बदले उसको सनातन कहते हैं, इसलिए इसको समाप्त करना आवश्यक है।
जी।
ये उदयनिधि स्टालिन का कथन है।
जी, तो ये तो कहने में ही विरोधाभास है, जो सनातन है, जो नित्य है, जो ध्रुव है, उसको कोई समाप्त कर कैसे सकता है? जो अनादि और अनंत है, उसको कोई अंत कर कैसे सकता है? ये इसको जो समझा रहे हैं, जो इसकी एक विकृत छवि प्रस्तुत कर रहे हैं कि Sanatana Dharma असमानता है, Sanatana Dharma ये है, Sanatana Dharma वो है। तो इनसे प्रश्न मेरा ये है, आप किस पंथ में भारत में आपको असमानता नहीं दिखेगी? आपको जातियां, जाति प्रथा और छुआछूत आपको Sanatana Dharma से बाहर भी दिखेंगी भारत में। के क्या, क्या केवल ब्राह्मणों में जातिवाद है? क्या ब्राह्मणों से बाहर जातिवाद नहीं है? क्या तमिलनाडु में ही केवल ब्राह्मणों में जातिवाद है? तमिलनाडु में क्या ब्राह्मणों से बाहर जातिवाद नहीं है? सब जानते ही हैं जातिवाद है तो पूरे समाज में है, किसी एक वर्ग विशेष में तो है नहीं, किसी एक जाति विशेष में तो है नहीं। तो आप केवल ब्राह्मणों को और केवल Sanatana Dharma को, केवल संस्कृत को क्यों आप अपना लक्ष्य बनाए बैठे हैं? मुझे लगता है इससे उनको कुछ मतदाता वर्ग विशेष से कुछ लाभ मिलता होगा, इसलिए ये कर रहे हैं। परंतु ये हम और आप जानते हैं, सब जानते हैं, यदि कोई कहे जातिवाद केवल ब्राह्मणों में है तो उससे बड़ा मूर्ख तो कोई है नहीं। जातिवाद केवल सनातन धर्मियों में है, उससे बड़ा मूर्ख तो कोई है नहीं। जाकर कोई देख ले कितनी जो मांग उठ रही है, आज हम ईसाइयों को आरक्षण दें, जो दलित ईसाई हैं उनको आरक्षण दें, आज हम दलित मुसलमानों को आरक्षण दें। तो यदि ईसाइयों और मुसलमानों में भी दलित हैं और उनको आरक्षण देने के लिए आप
वै-, वैसे मैं बताऊं आपको, उनको जो है वो पिछड़े वर्ग का आरक्षण ईसाइयों मुसलमानों दोनों को प्राप्त है।
जी। जी, जी, जी। अ, तो यदि
और उन्होंने मना नहीं किया, सहर्ष स्वीकार किया है।
जी। तो जब इन सभी में जातिवाद है, इन सभी में पिछड़ी जातियां हैं, इन सभी में दलित हैं, तो फिर आप Sanatana Dharma को क्यों आप लक्ष्य बना रहे हैं? आप फिर ये कहिए कि यदि आप सच में एथीस्ट हैं, अब मुझे पता नहीं वे ईसाई हैं, एथीस्ट हैं, कोई कहता है ईसाई हैं, कोई कहता है एथीस्ट हैं। यदि आप ईसाई हैं तो फिर आप दलित ईसाइयों की बात कीजिए, पहले उनको देखिए, पहले अपना घर देखिए। और यदि आप एथीस्ट हैं, यदि आप नास्तिक हैं पूर्णतः, तो फिर आप एक धर्म पंथ विशेष को क्यों लक्ष्य बना रहे हैं? आप सभी धर्मों की बात कीजिए, आप सभी का उन्मूलन कीजिए। आप जो मरुभूमि से जो पंथ है उसके उन्मूलन की बात कीजिए, फिर तो कोई आपके शिर के उन्मूलन की बात करने लगेगा। उन्मूलन
<laughs>
मैं नहीं करूंगा, कोई करने लगेगा। और, और फिर उसको आप जानते हैं क्या होने वाला है। तो ये तो हास्यास्पद स्थिति है, मैं कहूंगा ये अबोध बालक की भांति ये जो बकवास है, और ये इनके पहले भी बहुत लोगों ने किया है।
पेरियार ने भी बहुत कुछ किया था, जानते ही हैं लोग जो जो लिखा है। मैं आज एक लेख पढ़ रहा था जिसमें था जो पेरियार ने जो तमिल में लिखा है वो तो इतना घृणित और इतना कुत्सित लिखा है, यदि उसका अनुवाद कर दिया जाए अंग्रेजी में तो सब लोग, सब लोगों के सामने यदि उनका वास्तविक मत आ जाए तो लोग कांप उठेंगे। इतनी घृणा ब्राह्मणों के प्रति, इतनी घृणा सनातन के प्रति, और उसी परंपरा का
दलितों के प्रति भी पेरियार की घृणा दलितों के प्रति भी असीमित है।
जी अ, तो इतनी घृणा जो उनके लेखों में थी, अब ये कह रहे हैं कि मैं उनका अनुयायी हूं, तो आप घृणा की राजनीति आगे बढ़ाएंगे ही, तो आप ऐसी बातें करेंगे ही। तो इसमें कोई आश्चर्य तो नहीं है जो उन्होंने कहा है, परंतु जो इस पर हमारा जो उदारवादी संघ है अथवा उदारवादी जो लोग हैं, उनकी चुप्पी जो इस पर है वह वह देखने योग्य है। जो यदि ऐसी बात कोई इस्लाम के बारे में बोल देता, सिख पंथ के बारे में बोल देता, ईसाई पंथ के बारे में बोल देता, तो इनका रहना अथवा जीना कठिन हो जाता। पर Sanatana Dharma के बारे में बोली है तो ठीक है, सब लोग ये उदारपंथी लोग थोड़ा आनंद भी ले रहे हैं इसमें। तथा कथित उदारवादी।
वैसे Sanatana Dharma की Sanatana Dharma की बात करें और Sanatana Dharma के मूल की बात करें तो Sanatana Dharma का मूल आप किसी भी सिद्धांत में या षड दर्शन में कहीं भी ले लें तो उसमें तो सभी में समानता की बात कही है। एक ब्रह्म या एक एक पुरुष या एक अणु, सभी में, चाहे वो आप सांख्य ले लें, चाहे आप वेद वेदांत ले लें, चाहे आप वैशेषिक न्याय वैशेषिक ले लें, सभी में तो एक सीड से सब कुछ है।
समानता की ही बात है। जी। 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 Sanatana Dharma वह धर्म है जिसमें समान दृष्टि है। Sanatana Dharma वह धर्म है जहां भगवान कृष्ण अर्जुन से कहते हैं, विद्या विनय संपन्ने ब्राह्मणे गवि हस्तिनी शुनि चैव श्वपाके च पंडिता समदर्शिनः। विद्या और विनय से युक्त ब्राह्मण में, गाय में, हाथी में और एक कुत्ते में और कुत्ते का मांस खाने वाले चांडाल में पंडित समान दृष्टि रखते हैं। Sanatana Dharma वह धर्म है। Sanatana Dharma वह धर्म है जहां पुराणों में कहा गया है, न शूद्रा भगवत भक्तास्ते तु भागवता स्मृता सर्ववर्णेषु ते शूद्रा ये ह्यभक्ता जनार्दने। क्या कहा गया है? जो भागवत हैं, अर्थात जो भगवान के भक्त हैं, वे शूद्र नहीं हैं, वे तो भागवत कहे गए हैं।
और सभी वर्णों में वे शूद्र हैं जो जनार्दन के अभक्त हैं। Sanatana Dharma वह धर्म है जहां महिदास ऐतरेय, जिसको बहुत, जिनको बहुत लोग शूद्रा पुत्र अथवा दासी पुत्र मानते हैं, महेशानंद गिरी भी मानते हैं, उनको हमने इतने बड़े आचार्य का पद दिया, उन्होंने ऐतरेय ब्राह्मण, ऐतरेय उपनिषद का प्रणयन किया। Sanatana Dharma वह धर्म है जहां कवश ऐलूष दासी पुत्र होकर भी ऋषि हैं। Sanatana Dharma वह धर्म है जहां विदुर शूद्रा के पुत्र होकर बहुत बड़े आचार्य के समान, गुरु के समान माने गए हैं। Sanatana Dharma वह धर्म है जहां स्वामी रामानंदाचार्य ने कहा था सर्वे प्रपत्तेर अधिकारिण स्मृता, सभी लोग प्रपत्ति के अधिकारी हैं। तो Sanatana Dharma तो बहुत बहुत व्यापक है। इसको संकुचित दृष्टि वाले कूपमंडूक, जिनकी आंखें पेरियार के दर्शन से अथवा द्रविड़वादी दर्शन से जिनकी आंखों पर सदा सदा के लिए पट्टी बंध चुकी है, वे कूपमंडूक Sanatana Dharma को क्या जानेंगे? Sanatana Dharma वह धर्म है जहां ब्रह्म और जीव को भी समान कहा गया है। तो ये लोग कहां समझेंगे Sanatana Dharma को? इनकी दृष्टि बस वही, जैसे कहते हैं ना, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक, एक मुहावरा है हिंदी में, मुल्ला की दौड़ मस्जिद तक। इसमें इसका अर्थ यह है जिस व्यक्ति की जहां तक सोच है वह वहीं तक जाएगा। तो इनकी जब सोच Sanatana Dharma को लेकर वही एक सीमित संकुचित सोच केवल केवल जातिवाद को लेकर है, तो इनकी ये उससे आगे देख नहीं सकते।
जी हाँ, गीता में भगवान ने कहा है समोहम सर्वभूतेषु न मे द्वेष्योस्ति न प्रियः।
जी। जी।
तो ये भी कहा है कि समम सर्वेषु भूतेषु तिष्ठन्तं परमेश्वरम।
जी। एक और प्रकरण मुझे यहाँ लगता है मुझे बताना चाहिए। अ, आपको तो ज्ञात होगा ही, दर्शकों को मैं बता दूं, एक महाभारत में व्याध गीता है, जिसमें, जिसमें, अम, अ, मार्कंडेय युधिष्ठिर को सुनाते हैं।
जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ।
अ, कौशिक नाम का एक ब्राह्मण है, वह वेदों का अध्येता है और वह तपस्वी है, बहुत बड़ा ज्ञानी भी है। वह एक बार जब स्वाध्याय कर रहा था तो उसके ऊपर किसी बगुली ने बीट कर दी। तो उस ब्राह्मण ने क्रोध से बगुली को देखा और बगुली वहीं गिरकर जलकर भस्म हो गई। तब उसको थोड़ा पश्चाताप हुआ कि मैंने इतना क्रोध क्यों कर दिया। फिर जब आगे वो भिक्षा मांगने गया तो एक घर पे गया तो गृहिणी वहां व्यस्त थी बर्तन मांजने में। उसने कहा आप ठहरिए, मैं भिक्षा देती हूँ। फिर जब वो देने गई तभी उसके पति का आगमन हुआ घर। तो उनकी, उनके भोजन में और उनको भोजन देने में व्यस्त हो गई, तो बहुत समय चला गया। फिर उसको ध्यान आया कि नहीं, यहाँ तो एक वेद का अध्येता भिक्षा मांगने आया था। तो जब लेने आई तो कौशिक ने बड़ा क्रोध किया कि आपने मेरा अपमान किया है, आपने एक ब्राह्मण का अपमान किया है, आपने मुझे खड़ा रखकर इतना, इतना समय तक प्रतीक्षा करवाई। तो उस गृहिणी ने कहा, उसका नाम नहीं दिया है महाभारतकार ने, गृहिणी ने कहा मैं कोई वो बगुली थोड़ी हूं जो आपके देखने से जल जाऊंगी।
तो बड़ा आश्चर्य हुआ कौशिक को कि इसको ये बात कैसे पता चल गई कि मैंने क्रोध से देखकर एक बगुली को जला दिया है। तो वो उस गृहिणी ने कहा, वह स्त्री पात्र है, उस गृहिणी ने कहा कि मुझे नहीं लगता आपको धर्म का तत्व पता है, मुझे नहीं लगता आपको सम्यक ज्ञान है। आपको सम्यक ज्ञान चाहिए तो जाकर मिथिला में धर्म व्याध से दीजिए। तो कौशिक वहाँ जाते हैं मिथिला में और एक मांस बेचने वाले धर्म व्याध से सत्संग करके उससे ज्ञान ग्रहण करते हैं, उसको गुरुवत मानकर उससे इतने प्रश्न करते हैं, इंद्रिय निग्रह क्या है, सत्य क्या है, धर्म क्या है, और वह व्याध प्रवचन देता है। Sanatana Dharma यह Sanatana Dharma है जिसने एक व्याध को भी गुरु के रूप में स्थापित किया है। तो जो सच में जानते हैं Sanatana Dharma और उसकी परंपरा को, वो ऐसी बात कभी कह नहीं सकते Sanatana Dharma में असमानता है। Sanatana Dharma में ज्ञान की महत्ता है, Sanatana Dharma में संस्कार की महत्ता है, Sanatana Dharma में सत्य की, धृति की, अस्तेय की, इन सब तत्वों की महत्ता है। जो जाति की महत्व की बात है वो तो केवल एक सामाजिक रचना के लिए, एक सामाजिक व्यवहार के लिए, जाति का तो केवल सामाजिक उपयोगिता है और इसकी आध्यात्मिक उपयोगिता मुझे Sanatana Dharma में तो नहीं दिखती।
और समाज के दृष्टि से भी जितने स्थानों पर कहीं यदि मान लीजिए आया होगा, वर्ण का एक स्थिर प्रकृति आई होगी, उससे अधिक स्थानों पर तो वर्ण की चल चल प्रकृति बताई गई है। जैसे मनुस्मृति को ही बार बार लोग आक्षेपित करते हैं, मनुस्मृति 10.65, उसमें तो मनु जी कहते हैं कि भाई जो एक ब्राह्मण जो है वो शूद्र हो सकता है, शूद्र जो है वो ब्राह्मण बन सकता है अपने गुणों से। कई स्थानों पे वैसा हो सकता है, लेकिन महाभारत में भी कई स्थानों पर आया, यक्ष प्रश्न में आया है, अजगर पर्व में आया है, और गीता का भी जो है चातुर्वर्ण्यम मया सृष्टम गुण कर्म विभागशः, इसका हालांकि कुछ आचार्य जो है वो दूसरा अर्थ करते हैं, लेकिन अधिकतर जो वेदांतवादी हैं वो तो उसका यही अर्थ करते हैं कि गुण और कर्म से ही वर्ण की उत्पत्ति है। और आपने जो बताया, जो पुराण का, जो आपने वेदों का और पुराणों का जो वेदांत का वर्णन दिया, उससे भी यही आता है। तो ये किस किसकी बात करते हैं? और यदि हम क्रिश्चियनिटी और इस्लाम को देखें, उसमें तो इतना स्पष्ट है, इतना स्पष्ट है भेदभाव कि जो उनके मत का ना हो उसकी, उसके वध की न केवल वध का आदेश है, उसकी प्रक्रिया तक निर्धारित है।
<laughs> और यहाँ आप यदि देखें तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने गीतावली में अथवा कवितावली, मुझे लगता है गीतावली में कहा है, तो बड़ा रोचक उनका उदाहरण है। उन्होंने उदाहरण दिया है एक यवन का, और उन्होंने कहा राम नाम की महिमा इतनी है, एक यवन ने एक सुअर को देखा और वो हराम हराम कह के बोला और मरा, तो राम था उसमें, इसलिए मुक्त हो गया। ऐसा गोस्वामी जी ने गीतावली में लिखा है, जो एक बहुत उदारवादी दृष्टिकोण है। रसखान है, मुस्लिम कवि हैं, पर कृष्ण भक्त हैं, उनको हम हमने कितना सम्मान दिया है, कितना सम्मान दिया है रसखान को, रहीम को कितना सम्मान दिया। और यहाँ जो मैंने एक उल्लेख किया था स्वामी रामानंदाचार्य जी का जो है कि प्रपत्ति के सब अधिकारी हैं, तो उन्होंने वहां कहा भी है कि इसके लिए कुल की अपेक्षा नहीं है, इसके लिए किसी जाति की अपेक्षा नहीं है, जो भगवान की शरणागति में सबका अधिकार है। तो यह एक उदारवादी दृष्टिकोण है। ऐसा नहीं कि आप यह नाम नहीं बोलें तो आपको मार दिया जाएगा, आप इसमें विश्वास करेंगे तो आपको मार दिया जाएगा। ऐसा दृष्टिकोण मुझे तो नहीं कहीं Sanatana Dharma में दिखता।
जी हाँ, और जिन डॉक्टर अंबेडकर की बात कर रहे हो, डॉक्टर अंबेडकर ने भी जब चर्चा की है कतिपय बुराइयों की Sanatana Dharma में, तो उसमें उन्होंने ये इस्लाम से उसकी तुलना करते हुए ये बताया है कि यद्यपि यह कहना पड़ेगा, उन्होंने स्वयं कहा कि यद्यपि यह कहना पड़ेगा, ये उनकी पुस्तक में जो उद्धृत कर रहा हूँ वो <clears throat> पा, पाकिस्तान और द पार्टीशन ऑफ इंडिया से, कि यह कहना पड़ेगा कि Sanatana Dharma में लगातार सुधार के प्रयास होते रहे, रिफॉर्म मूवमेंट होते रहे हैं, सदैव होते रहे, लेकिन इस्लाम में इसकी कोई संभावना नहीं। ये डॉक्टर अंबेडकर कह रहे हैं, जिनका इन्होंने फोटो लगा रखा था पेरियार के साथ।
अंबेडकर के यदि सभी विचारों को ये उद्धृत कर दें तो <laughs> क्या कह पाएंगे? <laughs> क्योंकि अंबेडकर ने इस्लाम की भी निंदा बहुत की है।
विशेषकर अंबेडकर के इस्लाम के।
और जहां तक डॉक्टर अंबेडकर की बात है, मैं एक बात कहना चाहूंगा जो राम शरण शर्मा ने, जहां तक मेरे नाम ध्यान है, एक उनकी पुस्तक है शूद्रास इन एंशिएंट इंडिया, उसमें अंबेडकर की पुस्तक का जो अंबेडकर की जो पुस्तक है हू वर द शूद्रास, उसकी जो समीक्षा की है वह देखनी चाहिए लोगों को। तो शर्मा ने कहा है, राम चरण रामशरण शर्मा ने, इस विषय पर अधिक पुस्तकें नहीं हैं शूद्रों की जो स्थिति थी प्राचीन भारत में अंग्रेजी में। उन्होंने फिर अंबेडकर का नाम भी नहीं लिया, उन्होंने कहा कि एक मोनोग्राफ है जो एक पॉलिटिशियन ने लिखा है, नाम नहीं लिया, नाम तो टिप्पणी में दिया है, पाद टिप्पणी में, और कहा है कि उसका केवल संक्षेप में इतना कहा है, he has relied entirely on translations, पहली बात।
यस, उन्होंने स्वयं स्वीकार किया कि उनको संस्कृत नहीं आती थी।
और दूसरी दूसरी बात कही है जी। और दूसरी बात उन्होंने कही है, his entire motivation of writing the book seems to ascribe a high origin to the lower castes. तो पहले से ये लक्ष्य लेकर चले थे कि मुझे ये दिखाना है शूद्रों की, शूद्र पहले क्षत्रिय थे, ये पहले उनका निष्कर्ष था, फिर उन्होंने कुछ फिट किया है। And just one example of Paijavan performing a yajna is sufficient for him to prove. तो जो डॉक्टर अंबेडकर हैं वो विद्वान हैं, पर संस्कृत के विद्वान नहीं हैं, और इसलिए यदि वो केवल अनुवादों पर निर्भर होकर कोई पुस्तक लिख रहे हैं और यदि कोई ऐसी थ्योरी बता रहे हैं जो जिसमें बहुत अच्छा तर्क नहीं है, तो उसको तो कौन स्वीकार करेगा? उसको विद्वान लोग तो स्वीकार नहीं करेंगे। हाँ, जो लोग महिमा मंडन करने में लगे हैं, व्यक्ति पूजा में लगे हैं, उनके लिए तो अंबेडकर का एक-एक शब्द ब्रह्मवाक्य हो जाता है। परंतु यदि हम तटस्थ रहकर समीक्षा करें और ये देखें कि उन्होंने इन्होंने जिन ग्रंथों पर टिप्पणी की है, इनकी भाषा वे समझते नहीं थे, पूरा उन्होंने अनुवादों पर ही निर्भर होकर अपना पुस्तक अपनी पुस्तक लिखी है, और उसमें भी जिस उद्देश्य से लिखी है, जिस प्रकार का तर्क दिया है कि केवल एक पैजवन नाम के शूद्र ने एक यज्ञ कर लिया तो इससे यह सिद्ध हो गया कि सब शूद्र पहले क्षत्रिय थे। जो एक तर्क की उड़ान है, मैं कहूंगा, यह कोई बहुत अच्छा तर्क तो नहीं।
जी हाँ, दूसरी बात ये भी है कि सारे लोग ये कहते हैं कि साहब शूद्रों के साथ बड़ा अन्याय हुआ। क्या अन्याय हुआ उनके साथ में? मनुस्मृति की यदि हम ले लें तो मनुस्मृति के पहले अध्याय में सबके जो कर्तव्य दिए गए हैं उनमें आप ब्राह्मणों के कर्तव्य देखें, जो ब्राह्मणों के ऊपर जो बंधन है वो सौ से अधिक हैं और शूद्रों के ऊपर जो बंधन है वो तीन या चार है।
जी।
आज के युग में आप किसी को भी कहें कि जो मनुस्मृति के अनुसार ब्राह्मण बनना चाहे तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकता हूं कि सौ में से संभवतः एक भी व्यक्ति नहीं होगा जो उन बंधनों को स्वीकार करके ब्राह्मण बनना चाहेगा। तो उस समय क्या लोग बनना चाहते थे, एक इसका भी सामाजिक विश्लेषण कर लिया जाए।
जी, जी। मनुस्मृति में बहुत सारे प्रतिबंध हैं ब्राह्मणों के लिए और सभी वर्णों के लिए। और आपने ठीक कहा, यदि हम मनुस्मृति और अन्य धर्मशास्त्रों को देखें तो वहां तो ये जो त्रिकाल संध्या ना करे, जो वेद का अध्ययन, जो वेद का अध्ययन छोड़कर दूसरा काम करे वो ब्राह्मण नहीं, ऐसा हमारे धर्मशास्त्रों में वचन है। तो यदि उस व्याख्या को लें, उस परिभाषा को लें, तो जो कोई भी अन्य कार्य कर रहा है, जो सेविका लेकर कार्य कर रहा है, जो वेद का अध्ययन अध्यापन छोड़कर और कुछ कर रहा है, वो ब्राह्मण नहीं है। तो ये तो उस काल विशेष के लिए स्मृति ग्रंथ हैं। और इसमें मनुस्मृति में तो नहीं, पर कुछ अन्य स्मृति वचनों में जो ये लोग आक्षेप लगाते हैं कि ऐसे वचन मिलते हैं, ये हैं, तो वैसे वचन अन्य संदर्भों में अन्यों के लिए भी मिलते हैं, ऐसा नहीं है। शूद्रों के विरोध में Sanatana Dharma नहीं है, शूद्रों के विरोध में जो तथाकथित वचन उद्धृत किए जाते हैं वो किसी विशेष संदर्भ में है और वैसे ही वचन अन्य लोगों के लिए भी मिल जाते हैं और उसके उल्टे वचन भी बहुत मिलते हैं। जैसे मैं एक आपको एक और वचन बताता हूं, यह श्रीमद् भागवत पुराण का है, ठीक है। और आज आज के समय अधिकांश सनातन धर्मी पौराणिक हैं। इनसे आप कहें कि इन्होंने मनुस्मृति पढ़ी हो अथवा भागवत पुराण अथवा गीता पढ़ी हो, तो अधिकतर लोग कहेंगे गीता और भागवत पुराण में पुराण का अध्ययन किया है, मनुस्मृति का अध्ययन अधिक लोग नहीं करते। मान्यता अधिक हमारे यहाँ पौराणिक ग्रंथों की है। और श्रीमद् भागवत का एक वचन है, क्या वचन है? धिक जन्म नस्त्र त्रिविद विद्याम धिक व्रतम धिक बहुज्ञताम धिक कुलम धिक क्रिया दाक्ष्यम विमुखा ये त्वधोक्षजे। ये भागवत दस तेईस उनतीस, क्या अर्थ है इसका? उस जन्म पर धिक्कार है, उस विद्या पर धिक्कार है, उस व्रत पर धिक्कार है, उस बहुज्ञता अर्थात उस विद्वत्ता पर धिक्कार है, उस कुल पर धिक्कार है और क्रिया में उस प्रवीणता पर धिक्कार है, यदि इसके साथ अधोक्षज अर्थात विष्णु से लोग विमुख हों। अर्थात प्राथमिक किसी के श्रेयस का प्राथमिक मापदंड यह है उसकी भक्ति कितनी है विष्णु में। श्रीमद् भागवत पुराण का वचन है। संस्कार दीपिका में क्या कहा गया है? चांडालोपि मुनिश्रेष्ठ, चांडालोपि मुनिश्रेष्ठो हरिभक्ति परायण हरिभक्ति विहीनश्च द्विजोपि श्वपचाधम। क्या कहा गया? जो हरि भक्ति में परायण, जो विष्णु की भक्ति में परायण चांडाल है वह भी मुनि श्रेष्ठ है, और जो हरि भक्ति से विहीन ब्राह्मण है वह तो श्वपच से भी अधम है, चांडाल से भी अधम है। तो यह यह वचन भी उद्धृत करने चाहिए। आप यदि कुछ वचन उद्धृत करते हैं जिसमें गौतम स्मृति अथवा किसी अन्य स्मृति के जिसमें शूद्रों पर कठोर दंडों का विधान है, तो इन वचनों को भी तो उद्धृत करना चाहिए जो हमारे पुराणकारों ने कहे हैं, जो हम महाभारत में कहे गए हैं, जो भक्ति ग्रंथों में कहे गए हैं। सर्वे प्रपत्तिर अधिकारिणो मता, सब प्रपत्ति के अधिकारी हैं। शक्ता अशक्ता पदयोर जगतपते, जो शक्त हैं अथवा अशक्त हैं, जिनके पास शक्ति है अथवा शक्ति नहीं है, वो सब भगवान के चरणों के अधिकारी हैं। अपेक्षते तत्र कुलम बलंचनो न चापि कालो न विशुद्धता वा। वहां कुल की अपेक्षा नहीं है, वहां बल की अपेक्षा नहीं है, वहां काल की अपेक्षा नहीं है, वहां विशुद्धता की अपेक्षा नहीं है। पद्म पुराण में क्या कहा गया है? ऊर्ध्वपुंड्र की महिमा के संदर्भ में पद्म पुराण में कहा गया है, ऊर्ध्वपुंड्र मृजुम, ऊर्ध्वपुंड्र यहाँ तमिलनाडु में तो बहुत लोकप्रिय है ही, और अनेक ब्राह्मण ही नहीं अन्य लोग भी धारण करते हैं। जो भी भगवान विष्णु के भक्त हैं वो ऊर्ध्वपुंड्र धारण करते हैं। ऊर्ध्वपुंड्रम ऋजुम सौम्यम सचिन्नम धारयेद्यदि स चांडालोपि शुद्धात्मा पूज्य एव सदा द्विजयी। यह वचन किसका है? पद्म पुराण खंड छह अध्याय छियासठ और श्लोक संख्या तिरासी। इसका क्या अर्थ है? जो ऋजु अर्थात सरल और सौम्य चिन्ह के साथ ऊर्ध्वपुंड्र को धारण करता है वैसा चांडाल भी शुद्धात्मा है। और आगे क्या कहा? पूज्य एव सदा द्विजय, वो सदा ब्राह्मणों के लिए पूज्य है। यह Sanatana Dharma में कहा गया है। तो जब हमारे पुराणों में ऐसा कहा गया है, चांडालानाम गृहे दूता तुलसी यत्र दृश्यते, चांडालों के हृदय के घर में यदि तुलसी दिख जाए तो तत्रत्या तुलसी ग्राह्या भक्ति भावेन चेतसा, वहां की तुलसी को भक्ति भाव से और शुद्ध चित्त से ग्रहण करना चाहिए। यह हमारे ग्रंथों में कहा गया। तो ऐसा एक बहुत सीमित दृष्टि जिन लोगों की है वही लोग ऐसा कह सकते हैं। यदि आप इतिहास भी देख लें तो स्वामी रामानुजाचार्य जो थे, जिन्होंने विशिष्टाद्वैत की स्थापना की, उन्होंने सभी जातियों को, सभी वर्णों को स्वीकार किया और अनेक भक्ति मार्ग के साधुओं ने, भक्ति मार्ग के आचार्यों ने सभी वर्णों को भक्ति में अधिकृत किया है। और चैतन्य महाप्रभु हों, रामानंद स्वामी हों, कोई भी हों, तो यह भी तो धर्म है, यह तो जीता जागता धर्म है जो हमारे आचार्यों ने, हमारे समाज सुधारकों ने, जैसा आपने कहा हिंदुत्व में, क्षमा कीजिए, हिंदू धर्म में, Sanatana Dharma में सुधार की बहुत, सुधार के लिए बहुत स्थान है। इन सब सुधारकों ने शूद्रों को और तथाकथित जो दलित हैं उनको सबको सम्मान दिया, सबको आदर दिया, सबको प्रवेश दिया भगवान के चरण, चरण कमलों में। तो यह मेरा मानना है, Sanatana Dharma पूरा समानता का धर्म है और जो कुछ असमानता आपको दिखती है, यदि आपको वो अन्य पंथों में नहीं दिखती तो फिर आप आंख में पट्टी बांधे हुए हैं।
तो आप राजनीति कर रहे हैं, सही बात तो ये है, आप जो है वो सत्य का अन्वेषण नहीं कर रहे, आप शुद्ध राजनीति कर रहे हैं।
जी।
और पेरियार के लिए तो नेहरू जी ने कहा था, वैसे तो नेहरू जी को आप आक्षेपित कर सकते हैं कई अन्य विषयों पर, लेकिन पेरियार के बारे में जो कहा था वो जानने योग्य है।
<chuckles> जी। जी।
पेरियार के बारे में उन्होंने पत्र लिखा था, जो उस समय तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री थे, संभवतः कामराज थे, उनको लिखा था कि this man is a lunatic and a pervert. और वो व्यक्ति जो है उसके जो दलितों के बारे में विचार है वो कोई नहीं बताता। उसने यहाँ तक कहा था कि भाई ये जो है वो कपड़े महंगे हो गए हैं क्योंकि दलित स्त्रियों ने ब्लाउज पहनना आरंभ कर दिया। ये, ये उसके उद्गार है।
अरे उसने तो <chuckles>
उसने, उसने अपनी पुत्री से विवाह किया।
दत्तक पुत्री से विवाह किया इस व्यक्ति ने, और उसको कहा, नेहरू ने कहा ये ल्यूनेटिक एंड परवर्ट, और उसको वो अम्बेडकर के साथ में बैठा के और साथ में और बताए।
पुत्री की आयु से की कन्या से।
ये अभी मैं देख रहा था अरविंदन नीलकंठन का एक लेख है स्वराज्य मैगजीन में कि उन्होंने साथ में कुछ और जो वहाँ के महान समाज सुधारक हैं उनकी भी फोटो लगाई थी। वो कौन थे? ये images of Ayya Ayya Vaikundar and portraits of Vallalar Vallalar Ayyankali and Shri Narayan Guru.
Shri Narayan Guru? जी।
और <laughs> इसमें आ, आपके ईया वैकुंडर के बारे में जो आ, ये बताते हैं, let us consider Ayya Vaikundar, मैं पढ़ रहा हूँ जो उन्होंने अरविंद नीलकंठन ने स्वराज मैगजीन में लिखा है।
जी, जी।
Let us consider Ayya Vaikundar, venerated as a Vishnu avatar, he is regarded as the one who revitalized the essence of the Puranas in response to colonial evangelism and social stagnation. He confronted what he called the twin problems of colonial evangelism, the white evil, and social stagnation, the Kali evil.
Kali evil.
He embraced the saffron flag as a symbol of spiritual courage and human fraternity. He spearheaded one of the earliest Ghar Wapsi movements, bringing back those who had converted to Christianity to the fold of Vishnu. He saw his chief disciples as Pandavas. तो इनके इनका वहां पे पोर्ट्रेट लगा रखा है। बाकी जो <laughs> उन्होंने जिनके और भी लगाए, नारायण गुरु बताइए आप, नारायण गुरु जो है वो Sanatana Dharma के one of the biggest reformers, उनका वहां पे लगा रखा है।
जी। जी।
तो
और उनका हम हम सब लोग आदर करते हैं। सना Sanatana Dharma के हैं वो, केवल एक जाति विशेष के नहीं है, केवल एक राज्य विशेष के नहीं है, नारायण गुरु हम सबके हैं और उनका सिद्धांत तो अद्वैत विद्वान वेदांत का सिद्धांत।
जी, नारायण गुरु तो बिल्कुल बिल्कुल।
जो जो पूरा सनातनी सिद्धांत है।
और अद्वैत वेदांत की बात करें, दर्शकों से अनुरोध है कि आप अपने प्रश्न कृपया पूछ सकते हैं व्हाट्सएप से, और आप सुपर चैट के माध्यम से अपने प्रश्न अवश्य पूछ सकते हैं। आप अद्वैत वेदांत की या कई लोग जो हैं शंकराचार्य जी को अपेक्षित करते हैं, आक्षेपित करते हैं, लेकिन शंकराचार्य जी ने भी मनीषा पंचकम लिखा है, और वो मनीषा पंचकम क्या है <laughs> आपको अवश्य ज्ञात होगा, तो कृपया बताएं दर्शकों को।
जी। अ, मुझे इसका स्मरण नहीं है, आप बता दीजिए, मैं इस पे टिप्पणी करूँगा। जी।
ये मनीषा पंचकम ये है, जब शंकराचार्य काशी में जाते होते हैं तो कोई एक चांडाल उनके मार्ग में आ जाता है, तो जो उनके साथ के शिष्य होते हैं तो उस चांडाल से कहते हैं कि हट जा रास्ते से, हट जा रास्ते से, हट जा।
जी, जी। जी।
तो चांडाल जो है वो फिर वो एक इनको पंचक सुनाता है, उसको मनीषा पंचकम कहते हैं।
जी।
और उस मनीषा पंचकम में चांडाल उनसे प्रश्न पूछता है, प्रश्न पूछता है कि भाई ये बताओ कि ये जो सूर्य की जो किरणें हैं वो ये बहुत सारे यहाँ पर बर्तन हैं, इसमें जल है, इनमें आ, कोई बड़ा है कोई छोटा है, इनमें अलग अलग पड़ रही है, तो क्या ये अलग अलग है?
अब जी।
तो फिर शंकराचार्य जी हैं वो समझ जाते हैं कि ये जो व्यक्ति है ये कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, और वो पहचान जाते हैं कि ये स्वयं शिव जी उनकी परीक्षा लेने के लिए आए हुए हैं। और फिर वो मनीषा पंचकम वहाँ पर कहते हैं, जिसमें कि जिसका अर्थ जो है वो, या जिसको हम समराइज करें तो उसमें ये आता है कि सभी में जो ब्रह्म है वो समान रूप से स्थित है।
जी। जी। जी।
क्योंकि प्रश्न यही पूछा जाता है कि भाई किसको जाने को कह रहे हो, किसको हटने को कह रहे हो, शरीर को हटने को कह रहे हो या आत्मा को हटने को कह रहे हो, किसको हटने को कह रहे हो?
जी। जी। जैसा अ, जी, महाभारत में स्मरण होगा हमारे श्रोताओं, दर्शकों को, भगवान शिव कौन-सा वेश धारण करते हैं अर्जुन के सामने?
ये ये प्रश्न
किरात का।
किरात का,
उस पर एक पूरा महाकाव्य किरातार्जुनीयम लिखा गया है।
बिल्कुल।
तो किरात कोई ऐसा यदि Sanatana Dharma में सच में असमानता होती, तो हमारे क्या देवी-देवता किरात का वेश धारण करते? किरात का वेश धारण किया यही सिद्ध करता है कि अ, भगवान के लिए और ब्रह्मज्ञानियों के लिए पूरी समानता है और कोई असमानता ऐसा नहीं, कोई अस्पृश्यता नहीं है। मैं तो यह भी मानता हूँ अ, मैं डंके की चोट पर कहता हूँ, अस्पृश्यता वैदिक काल में थी ही नहीं। शतपथ ब्राह्मण में वचन आया है जिसमें कहा गया है युद्ध के समय राजा एक ही पात्र में अपने सैनिकों के साथ भोजन करे। क्यों? क्योंकि सब सैनिक राजा के लिए लड़ रहे हैं, तो राजा को भी अपने सैनिकों से एक होना चाहिए। तो आज तो लोग कहते हैं कि रोटी एक नहीं कर सकते, पर वैदिक काल में शतपथ ब्राह्मण में कहा गया एक ही पात्र से राजा और सैनिक खाएँ। तो वैदिक काल में अस्पृश्यता भी नहीं थी। ये एक कुप्रथा जो पीछे चली और ऐसा भी नहीं है ब्राह्मणों ने ही चलाई, ऐसा नहीं है। अस्पृश्यता मुझे तो लगता है अस्पृश्यता तो बहुत तथाकथित दलित समाज में भी अवान्तर है, कुछ जातियों में है, कुछ जातियों में नहीं है, कुछ जा
बहुत है, बहुत है। मैं तो यहाँ राजस्थान में रोज देखता हूँ, आपस में ही जो है दलित जातियों में ही वो रोटी बेटी का संबंध नहीं करते।
जी। जी, जी, जी। अभी अम, ए
और इस पर तो कई आलेख लिखे गए, कई रिसर्च पेपर्स हैं जो लेफ्टिस्ट नहीं लिखे हैं।
जी, हास्यास्पद बात ये है अभी राजस्थान में एक बहुत अ, दुर्भाग्यपूर्ण दुर्घटना हुई, जिसमें एक सबको लज्जित करने वाली घटना में एक स्त्री को विवस्त्र करके घुमाया गया।
और वहाँ कुछ लोग आज Twitter पर कह रहे हैं ये मनु के कारण है, मनु का जब वह जो जिस समाज से वो महिला है, उसी समाज से उसका पति भी तो है। वह भी तो अनुसूचित जनजाति से है। तो जब किसी हाँ, तो फिर इसमें मनु कहाँ से आ गए?
दोनों जनजाति के हैं।
ये तो कोई बताएगा नहीं। पर मनु को गाली देने का का इनका पूरा <chuckles>
<laughs> किसी ने मनु नहीं पढ़ा है, जिन्होंने मनु के ऊपर विवेचना की है उन्होंने भी नहीं पढ़ा है और और डॉक्टर अंबेडकर ने तो घोषित रूप से नहीं पढ़ा है मनुस्मृति को।
जी। जी।
और सही बताएँ कि बहुत सारे हम लोगों में नहीं पढ़ा है, मैंने ही नहीं पढ़ा था कुछ वर्ष पहले तक। <laughs> अब जाके पढ़ना जब आरंभ किया तब सारी बातें स्पष्ट हो गई, क्योंकि मनु तो कहते ही है, आरंभ ही करते हैं कि भई वो तो पूरी तरह से वेदों के अनुसार धर्म की स्थापना के लिए वो लिखा जा रहा है। एक बात, दूसरी बात वह जो है एक जिसको हम कह सकते हैं कि वह प्रिस्क्रिप्शन कम डिस्क्रिप्शन अधिक है, दूसरी चीज़।
जी। जी।
और तीसरी चीज़ जो उसका अंतिम अध्याय है, उसमें ये भी दिया हुआ है कि भई इसमें परिवर्तन कैसे करना है, तो वह परिवर्तनीय है, अमेंडेबल है।
मनु की धर्म की व्याख्या ही बहुत व्यापक है। वो कहते हैं कि धर्म के स्रोत क्या हैं? वेद हैं, वेद वेदोखिलो धर्म मूलम और स्मृतियाँ हैं और आचारश्चैव साधूनाम अच्छे पुरुषों का आचार भी धर्म का स्रो- स्रोत है और आत्मनस्तुष्टिरेव च अपने मन की तुष्टि। तो कहीं-कहीं उन्होंने एक ये भी स्वीकार किया है कि वेद तो हैं, स्मृति तो हैं, पर केवल यही स्रोत नहीं है। जो सदाचार है, जो सज्जन पुरुष है, वहाँ ये नहीं कहा ब्राह्मणों का आचार, साधुओं का आचार, जो अच्छे लोग हैं उनका आचरण और अपने मन की तुष्टि, वहाँ ये नहीं कहा ब्राह्मणों के मन की तुष्टि, कहा अपने मन की तुष्टि यह भी धर्म का मूल है। तो ऐसी व्यापक परिभाषा है जिसमें काल के अनुसार, स्थिति के अनुसार जो साधुओं का आचार है, जो आत्म आत्मा की तुष्टि है, वे भी धर्म के मूल हैं, ऐसा मनु ने कहा।
जी, जी, बिल्कुल, बिल्कुल। और यदि वर्तमान काल में आ जाएँ तो ये स्वामी विवेकानंद और श्री अरबिंदो जो कि मैं क- कह सकता हूँ कि 19वीं शताब्दी, 20वीं शताब्दी के महापुरुष हैं, Sanatana Dharma की दृष्टि से या रमण महर्षि हैं, वो क्या कहते हैं? उनके बारे में ये कभी बात नहीं करते?
मैं जी। जी, उनके उनके बारे में उनके तो बहुत उदारवादी विचार हैं और विवेकानंद जी को तो मैंने जितना पढ़ा है, वो तो विज्ञान को भी तत्कालीन विज्ञान को भी बहुत मान्यता देते थे।
तो उनकी बात ये नहीं करेंगे। जिनको केवल और केवल जिनका उद्देश्य है Sanatana Dharma को नीचा दिखाना, मनु को गाली देना, ब्राह्मणों को गाली देना, संस्कृत से द्वेष करना, वे इन सब बातों को करेंगे ही नहीं। स्वामी विवेकानंद हों अथवा जिनकी फ़ोटो लगाते हैं श्री नारायण गुरु, उन त उन तक की तो बातें करते नहीं, तो स्वामी विवेकानंद और रमण महर्षि हों, चाहे जितने समाज सुधारक रामानुज रामानुजाचार्य तक की बातें नहीं करते। तो क्या कहा जाए?
हम्म, रामानंद, स्वामी रामानंद की बात नहीं करते जिन्होंने कबीर को अपना शिष्य बनाया।
जी। जी।
वो कबीर की बात करके और कबीर को भी ऐसा प्रदर्शित करेंगे कि जैसे कबीर जो है वो सबका विरोध कर रहे हैं, जबकि कबीर के जो वेदांती विचार हैं उसके बारे में कभी चर्चा नहीं करेंगे। आप यदि कभी
कबीर को ही नहीं, कब पीपा को भी, सैन को भी, तो उन्होंने तो सभी जातियों से शिष्यों को लिया। और स्त्रियों को भी दीक्षा दी। तो ऐसे भी तो हमारे Sanatana Dharma में महापुरुष हुए हैं और अ, एक नहीं अनेकों हुए हैं। तो इन सब की बात भी करनी चाहिए।
और इनमें से एक भी ऐसा नहीं है जो भगवत गीता को नकारता हो।
भगवद गीता को तो नकारने वाला कोई सनातनी हो ही नहीं सकता। <laughs> मैं तो ऐसा कहता हूँ। <laughs>
<laughs> अब यही वाली बात है कि साहब अब काजल की कोठरी में आप जो है वो कैसे किसी उज्जवल व्यक्ति को ढूंढें, तो ये जो है ये द्रविड़वादी विचारधारा ये पूरी काजल की कोठरी है। और पूरी की पूरी द्रविड़वादी विचारधारा जो क्रिश्चियन इवेंजलिस्ट का एक बहुत ही हेटफुल प्रोपेगेंडा जो उन्होंने चलाया, जो आर्य आक्रमण सिद्धांत है वो भी उन्हीं की ही देन है। और डॉक्टर अंबेडकर का भी जो विश्लेषण किया जाता है तो उनका जो शूद्रों वाला सिद्धांत है वो पूरा का पूरा मैक्स म्यूलर और जॉन म्योर, इन दो लोगों से आया हुआ है अधिकतर। और विवेचना आजकल करनी नहीं है किसी को, केवल गालियां देनी है, बात तो ये है।
जी। राजनीति है <laughs> इसको राज राजनीति को भर्तृहरि ने वारांगना बताया ना।
<laughs>
तो, <laughs> तो ठीक बताया।
भाई कुछ दर्शकों के प्रश्न ले लेते हैं, दर्शकों के प्रश्नों पर चलते हैं।
जी।
उससे पूर्व एक बार सभी से पुनः अनुरोध है कि कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके और बेल आइकॉन अवश्य दबा दें, साथ में वीडियो को लाइक भी तुरंत कर दें और शेयर भी अवश्य करें। आइए प्रश्न ले लेते हैं। रामेंद्र सिंह जी पूछ रहे हैं, hello sir, why this Stalin son is able to say this type of thing and other organizations don't do anything, always target Sanatan, we can do this, please elaborate sir.
आप ही इसका उत्तर अच्छे से दे सकते हैं।
जी। <laughs> प्रश्न आपके लिए किए गए वैसे। आपने मुझे निर्देश दिया तो मैं कहा कि वही जो लास्ट में कहा <clears throat> कि ये एक तो पॉलिटिकल, दूसरा नैरेटिव बिल्डिंग, तीसरा जो है वो सत्तर साल का जो हमारा अभी भी एक मानसिक गुलामी की एक प्रवृत्ति चल रही है।
आप मुझसे मुझसे अच्छा आप दे सकते हैं इसलिए।
लेकिन ये मैं आपको अवश्य बता दूं कि इस बार ऐसा हुआ नहीं है, बहुत सारे लोगों ने इनके विरुद्ध एफआईआर करवा दी है। और हमारे एक सेंट जोसेफ हुआ करते थे सुप्रीम कोर्ट के जज, मैं उनको सेंट जोसेफ कहता हूँ, तो सेंट जोसेफ ने हेट स्पीच के ऊपर एक बड़ा तगड़ा जजमेंट दिया था। वो देना तो पूरी तरह से हिंदुओं के विरोध में चाहते थे, लेकिन वो कर नहीं पाए क्योंकि वहाँ पर सॉलिसिटर जनरल ने भी दुनिया भर के उनको एग्जाम्पल्स दिखा दिए, ये देखिए ये क्या कह रहा है ये।
अच्छा।
उन्होंने द्रविड़ एक डीएमके के ही पॉलिटिशियन का बताया था कि साहब ये डीएमके का पॉलिटिशियन कह रहा है, ये जो वीरामणि है ये करता रहता है कि ये कह रहा है कि साहब के ब्राह्मणों का नरसंहार करो, इसके बारे में क्या कहेंगे। तो उस पर सेंट जोसेफ मुस्कुराए थे तो पूरे भारत में हल्ला मचा दिया था आपके सोशल मीडिया वालों ने।
हुँ। अच्छा।
तो फिर वो डिफेंसिव हो गए, डिफेंसिव होके फिर उन्होंने ये कहा कि भाई किसी भी रिलीजन का हो, कोई भी हेट स्पीच है तो उसका जो है वो सरकार को, पुलिस को सुओ मोटो उसको रजिस्टर करना चाहिए और सुओ मोटो रजिस्टर करके, और अगर नहीं किया जाएगा तो वो इस की कंटेम्प्ट मानी जाएगी। अब सेंट जोसेफ जो है उनके इस जजमेंट में मिस्टर उदयनिधि स्टालिन फंस चुके हैं। क्यों? क्योंकि एक सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट से एक लीगल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने नोटिस दिलवा दिया है कमिश्नर ऑफ पुलिस चेन्नई और डीजीपी तमिलनाडु को नोटिस ये दिलवा दिया है कि भाई ये हेट स्पीच है, इस पे या तो आप इस पर आप सुओ मोटो रजिस्टर करें वरना हम सुप्रीम कोर्ट में आपकी कंटेम्प्ट करेंगे।
हुँ।
तो सेंट जोसेफ ने अपने ही लोगों को फंसा दिया।
ऐसा होना चाहिए, जो विधान है वो समान होना चाहिए।
जी नेक्स्ट
जी।
एग्जैक्टली। तो Nimish Dubey sir, what is the real population of Christians and crypto Christians in India? And they say we are converting 1 lakh people in a week of lower caste by misleading them. They have Hindu name, both are Christians, or some pastor says they are 35% of India population and some say 12% or 24% of Tamil Nadu population. Please answer. देखिए मैं आपको एक चीज बता दूं कि ये जो भी ये क्लेम किए जाते हैं ना, वो क्लेम किसके लिए किए जाते हैं पहले आप ये समझ लीजिए, क्योंकि ये सारे के सारे अपनी ये अपनी फंडिंग उठाते हैं अधिकतर अमेरिका से, और उस फंडिंग के लिए अपनी क्लेम्स एग्जैजरेट करते हैं। जैसे कि कुछ दिनों पहले क्लेम की गई आंध्र प्रदेश में 25% जो है वो क्रिश्चियंस हो गए हैं।
वेंचर कैपिटलिस्ट्स।
उसको हमने इवैल्यूएट किया बैठ के बड़ा डिस्पैशनेटली, तो हमें पाया कि जो मैक्सिमम फिगर जा सकता है वो सेवन जा सकता है। अगर हम ये सब मान लें कि ये पर्टिकुलर जो दलित डिनोमिनेशन है वो सारे कन्वर्ट हो गए, तो वहाँ दलितों की संख्या जितनी है उससे ज़्यादा तो नहीं जा सकते ना।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो ये इस प्रकार से इसको करना पड़ता है। और ये आप अवश्य जान लें कि आ, ये जब एस को कन्वर्ट करते हैं तो निश्चित रूप से उनको क्रिप्टो रखना चाहते हैं, क्योंकि जिससे उनकी जो है वो सुविधाएं ना प्रभावित हो। लेकिन दोनों अब्राहमी मजहबों में यह प्रवृत्ति है कि जो उनकी वास्तविक संख्या होती है उससे बहुत अधिक बढ़ा चढ़ा के दिखाते हैं। और उससे भी अधिक समस्या जो है वो हमारे कुछ परंपरावादी जो हिंदू हैं वो जो उनकी बढ़ी चढ़ी संख्या होती है उसको भी दुगना करके बता देते हैं। तो
<laughs> वो बड़ी समस्या है। <laughs>
वो उससे भी बड़ी समस्या है, क्योंकि उनको लगता है कि हम और एग्जैजरेट करेंगे तो लोग डर के जो है वो हमारे पीछे पीछे आएंगे।
जी।
ऐसा होता नहीं है। तो ये जो है ये लगातार होता है और मैं अनुभव से बता रहा हूँ क्योंकि मैंने सेंसस करवाया हुआ है। नेक्स्ट। मिश्रा जी, योर शब्द उच्चारण अद्भुत, किस प्रांत से हो? ये जी साहब जे बी जे पी जी पूछ रहे हैं।
<laughs> मेरा जन्म जन्म मेरा उत्तर प्रदेश लखनऊ में हुआ है। मेरा पालन-पोषण गुजरात में हुआ है, निवास महाराष्ट्र में है, तो कुछ दिन मैं बेंगलुरु दक्षिण भारत में भी रहा हूँ। तो मेरी जन्मभूमि उत्तर भारत है, पर निवास और मेरे जीवन का अधिकांश काल पश्चिम भारत में बीता है, गुजरात में और महाराष्ट्र में।
Next. JBJP DMK Tamil extremism will turn into terrorism one day. No, no chance. Annamalai क्या कह रहे हैं उनको ध्यान से सुने। JBJP DMK wants Hindu genocide, BJP inaction equally guilty. फिर I will repeat, please listen to Annamalai. Mister A, nearly all civilizations have had social hierarchies. Remember how British had first, second, third class in trains and didn't let brown men sit in first class.
Especially in the Middle Ages, yes. Almost all societies had this. Even Buddhism had this.
Yes, yes, yes.
<laughs> Even, even Buddhism, even Gautama Buddha espoused social hierarchies.
तो है ना, हमने तो डिस्कशन किया था ना कि जातिवाद और <laughs> बौद्ध धर्म और जातिवाद, उसके ऊपर हमारा पूरा डिस्कशन है मिस्टर ए।
Yes. जी।
आप जाकर हमारे होम पेज पे जाकर और सर्च कर सकते हैं। उसका बौद्ध धर्म और जातिवाद, ये ये उसका शीर्षक है संभवतः। दीपक शर्मा, प्रणाम to two of my favourite personalities. धन्यवाद दीपक जी।
धन्यवाद।
तो इसी के साथ आज की हमारी ये चर्चा यहीं समाप्त करेंगे। आप सभी दर्शकों को बहुत बहुत धन्यवाद। नित्यानंद जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
जय भारत, वंदे मातरम।